प्रकृती का बनाया हुआ एक ऐसा इंसान जो प्रकृती से बहुत प्यार करता है जो प्रकृती के द्वारा बनाये गए तौर तरीकों से जिन्दगी जीता है जिसे मौडरन चीजे पसंद नहीं जिसे मौडरन इंसान से नफरत है और हम लोगों ने उस इंसान को एक नाम दि और जाना होगा लेकिन धीरे धीरे हम इंसान मौडन होते चले गए और आज हम इस जगह तक पहुँच चुके हैं कि हर रोज प्रकृती की छाती को चलनी कर रहे हैं लेकिन आज भी हमारी प्रित्वी पर कुछ ऐसे लोग रहते हैं जो प्रकृती के नियों के अनुसार चलते ह जैसे आज से हजारों साल पहले हमारे पूरवज रहा करते थे और अपने तौर तरीकों से धर्ती को और अपनी प्रकृती को बचानी के लिए इतने आक्रमक हो जाते थे कि दुनिया की सबसे तगड़ी माने जाने वाली अमेरिकन आर्मी भी उन जन जातियों से डर कर भाग खड़ी होती है और आज हम आपको इस वीडियो में हमारे दुनिया में मौझूद उनी जन जातियों के बार में बताएंगे उनी आदिवासी समुदाय के बार में बताएंगे जिनाने अपनी प्रकृती और अपनी बह60 अपनी परमपरा को दुनिया भर के लोगों से लड़ करनी जा रहे हैं उनका नाम है चिम्बू आदिवासी समुधाय दुनिया के सबसे खतरनाक आदिवासियों में से एक चिम्बू पापुआ न्यू गिनी के चिम्बू इलाके में रहते हैं इस समुधाय में रहने वाले लोग अपने शरीर को मिट्टी और राख की मदद से इस सामना अंग्रेजों से हुआ था जिसमें अंग्रेजों को बुरी तरीके से डर कर भागना पड़ा था आपको जानकर हैरानी होगी जब किसी का सामना इस समुधाय के लोगों से होता है तो लोग इनके लड़ाई से ज्यादा इनकी शकल को देखकर डर जाते हैं ये लोग आ आपको बता दे मोहावक बालों की एक बनावट को कहते हैं जिसमें बाल किसी इंसान के सिर पर खड़े ज्ञाडियों जैसा दिखाई देता है इस आदिवासी समुदाय के लोग बालों को इसी तरीके से सुझाते हैं यही वज़ए कि इनका नाम मोहावक समुदाय रखा गया ये आदिवासी का समुदाए नौर्थ अमेरिका का सबसे पहला आदिवासी समुदाए है। ये आदिवासियों का एक ऐसा समू है जो बंजारी की तरह अपनी जिंदगी बताते हैं एक जगे से दूसरी जगे तक भागते रहते हैं एक वक्त ऐसा आया जब ये लोग अमेरिका से हट कर कैनेडा चले गए लेकिन उससे पहले इस आदिवासी समुदाय का सामना और फ्रांस के मौडन सैनिक इस समुदाय से बहुत बुरे तरीके से हार गए उस वक्त ब्रिटेन और फ्रांस के सैनिकों से लड़ने के लिए इस आदिवासी समुदाय ने दो अलग लग आदिवासी समुदाय से गठवंदन किया था वैसे तो इस समुदाय में रहने वाले लोग बहुत ही शांती से रहने वाले लोग हैं लेकिन जब बात उनकी अपनी जिंदगी पर आती है तो वो बहुत ही आक्रमक हो जाते हैं इस समुदाय के सबसे खास बात ये है कि इस समुदाय में सिर्फ पूरश ही लीडर बन सकता है और उससे भी हैरानी की बात ये है कि ली से कटा हुआ है इस वक्त वहां क्या हो रहा है और वो लोग किस तरीके से रह रहे हैं इसके बारे में किसी को कोई पुखता जानकारी नहीं यह जन जाती कहीं और नहीं बलकि हमारे भारत के ही बंगाल की खाड़ी में अंडमान निकोबार के बगल में बने एक छोटे दिशन परके वेग्यानिकों का मानना है कि एये समुधाए ऐकलौता से समुधाय है जिसे देखकर हमें इनसानों के शुरौती जिन्दगी के बारे में कल्प ना कर सकते हैं कि विव LOG कैसे रहते होंगे लेकं अफसोस की बात यह है कि दुनिया में कोछ ऐसे भी पागल दुनिया बर के लोगों को इसाई बनाने की चाहत देखने वाले इन पागल लोगों की पूरी दुनिया में बहुत आलोजना हुई इसे शक्स की मौत पर दुख जाहिर किया जाए या फर खुशी जाहिर की जाए कि वादिवासी इन खतरनाक लोगों के चंगल से बच निकले आप अपने विचार हमें कॉमेंड में बताईएगा खैर भारत सरकार ने इस दुईप पर जाने के लिए दुनिया के किसे भी शक्स को पूरी तरह से बैन कर रखा है बारत सरकार ने सिर्फ इतना ही काये कि दूर से सिर्फ इस दुईप की निगरानी की जाए कि वे लोग ठीक से है या नहीं लेकिन कभी भी किसी को भी उसके पास जाने की जरूरत नहीं है ये पूरा इलाका इंडियन नेवी के द्वारा प्रोटेक्टेड जोन में रखा गया है इंडियन नेवी दिन रात उन लोगों की रक्षा के लिए वहाँ पर तैनात रहती है अब तक कई ऐसे मामले आ चुके हैं जब कोई जान बूचकर या फिर अंजाने में इस दूइप पर गया और उना अदिवासियों ने उस शक्स को मौत किनीन सुला दिया अब हम जिस अदिवासी समुदाय की बात करने जा रहे हैं या अदिवासी समुदाय भी अमेरिका में ही रहने वाला है लेकिन आज के वक्त ये लोग अमेरिका से हटकर पैंसिलवेनिया के इलाकों में रहते हैं इस समुदाय में लोग अपने नित्रित्व करता को चुनने के लिए उसके लड़ाई करने के स्किल और तीर अंदाजे के तरीकों को देखते हैं आपको जानकर हैरानी होगी कि अदिवासी तरीके से रहने वाले लोगों के पास युद्द के बहुते खतरनाक तरीके होते हैं जब ब्रिटिश लोगों ने इसके जमीन को हत्याना चाहा था तो इस आदिवासी समुदाय ने ब्रिटिश सैनिकों को बहुते बुरे तरीके से हराया था बाद में इन लोगों ने अमेरिका के लोगों से भी लड़ाई लड़ी जब अमेरिका के पूंजी पती लोग इनकी जमीन को हत्या कर उसका मॉडरनाईजेशन करना चाहते थे लेकिन अफसोस ये समुदाय धीरे धीरे खत्म हो रहा है ये अमेरिका के कुछ ही इलाकों तक सीमित रह गया है असाराव मड़मैन अब हम आपको जिस आदिवासी समुदाय के बारे में बताने जा रहे हैं ये दुनिया के सबसे खसरनाक दिखने वाले आदिवासीों में से एक है जो पापुआ न्यू गिनी के जंगली इलाकों में रहता है इसे मिट्टी से लिप्टावा इंसान के रूप में भी देखा जाता है दरसल ये जब भी अपने शिकार पर निकलते हैं या फिर कभी जंग पर निकलते हैं तो अपने पूरे शरीर और चेहरे पर मिट्टी लपिट लेते हैं अपने पूरे शरीर को सफेद रंग से रंग लेते हैं और अपने उंगलियों पर बांस लगा लेते हैं पर अपने चेहरे पर मिट्टी के मास्क लपेट लेते हैं। इन लोगों वो लगता है कि ऐसा करने से उसके दुश्मन उन्जे डर जाएंगे और यकीन बानिया ऐसा होत बी है दुनिया के चाहे कितने भी खतरनाक आर्मी ही क्यों ना हो इनके चेहरे के इस तरीके के बनावट देखकर किसी की भी रोंग्टे खड़े हो जाएंगे कोरूबो ट्राइब कोरूबो जनजाती दुनिया के उनकुछ जनजातियों में से एक है जो आज की मौडन लाइफस्टैल से दूर रहकर एक अलगी जंगली तौर तरीके से अपनी जिंदगी को जीते हैं ये जनजाती ब्रेजिल में रहती है जो के अमेजन के जंगलों में अपनी जिंदगी बिताते हैं लेकिन अफसोस आज उनके जनजाती में सिर्फ 150 से 180 लोग ही बचे हैं ये जंगल में ही शिकार करते हैं और अपनी जिन्दगी बिताते हैं लेकिन आज के वक्त में एक ग्रूप दो भाग में बढ़ चुका है एक ऐसा ग्रूप है जो अपने कटर सो भाव की वज़े से इस बात को लेकर अड़ा हुआ है कि पुराने तोर तरीकों से ये अपनी जि अपरत करता है अगर आपका सामना कभी उस ग्रूप से हो जाये तो हो सकता है वे लोग आपको मौत के घाट उतारते हैं सूरी ट्राइव एथ होपिया और आज के वक्त में इनके जनजाती में करीब 7,000 से जादा मेंबर हैं ये आदिवासी भी दुनिया के सबसे खतरनाख जनजातियों में इसे एक है ये जनजाति अपने शरीर पर अजीवो गरीब और दर्दनाग बनावट की वज़े से दुनिया भर में मशूर है जैसे कि आप इनकी तस्वीरों में देख सकते हैं कि कोई अपने लिप में बड़े से प्लेट को फसा रखा है तो कोई लिप को इनके समाज में उतनी जादा होंगी आपको जानकर है रहरानी होगी ये बहुती दर्द भरा तरीखा होता है लेकिन इसे जनजाति में रहने वाली आउरतों को उस दर्द की आदद पढ़ जाती है और उनके लिए वो दर्द कोई माइने नहीं रखता इस जनजाति में अपने सैनिकों को तयार करने लगते हैं तो दोस्तों देखा आपने भले ही आज हम इंसान कितनी मौडन जिन्दगी को जी रहे हों लेकिन आज भी हमारी प्रिथ्वी पर ऐसे-ईसे लोग मौजूद हैं जो प्रकृती के नियमों के साथ अपनी जिन्दगी को जी रहे हैं वो ऐसी जिन्दगी जीते हैं जिससे प्रकृति को कोई नुकसान न हो। बहले है आज उनकी संख्या बहुत ही कम है लेकिन उसके बावजूद वो अपनी प्रकृति, जमीन और अपनी परमपराओं को बचाने के लिए हम लोगों से लड़ने के लिए हमेशन तयार रहते हैं। दोस्तों ये जानकरिया आपको कैसी लगी और इन आदिवासी जनजातियों को लेकर आप क्या सोचते हैं।